ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती हैं Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain.
प्रोग्राम है Roshan Rahain और कुछ देर पहले हमारे साथ कुछ और मेहमान थे और अभी हैं Kamran शर्फ। Kamran शर्फ को ये एजाज़ हासिल है कि छोटी सी उम्र में साबका काउंसलर भी रहे और साबका उम्मीदवार एमपीए भी। इस वक्त होटल मैनेजमेंट में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और भी बहुत से काम हैं, क्या क्या कर रहे हैं इन्हीं से पूछते हैं। Kamran शर्फ, हम आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं।
Thank you जी।
Kamran, इतनी छोटी सी उम्र में आपने काउंसलर के ज़रिए भी खिदमत की, फिर सियासत से काफ़ी लगाव लगता है आपका।
हाँ जी बिल्कुल, मैंने जब कॉलेज छोड़ा तो मुझे बहुत ज़्यादा तजस्सुस था कि और शौक़ ही था ज़ाहिर होता, मगर ना अपने स्टडी में लगे रहे। मगर जैसे ही फिर स्टडी छोड़ी तो फिर मैंने ना ये ज़्यादा पॉलिटिकली कैरियर ज्वाइन किया, जिसमें मुझे मौका मिला काउंसलर की खिदमत सर अंजाम देने का। फिर मैंने काउंसलर की सीट्स के आगे दोबारा ये रिसेंटली जो इलेक्शन हमारे जनरल इलेक्शन गुज़रे हैं उनमें मैं एमपीए का उम्मीदवार था मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और फिर और भी टेनोर में अपने खिदमात सर अंजाम देते रहे हैं। हमारा तंजीम है PMI Pakistan मसीही इत्तेहाद, उसमें मैं as a central vice president हूँ, जो हम अपनी कम्युनिटी के लिए खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। तो मैं इस चीज़ से बहुत ज़्यादा लगाव रख रहा हूँ और ज़्यादा मेरा दिल करता है कि मैं अपनी कम्युनिटी के लिए और भी कुछ करूँ, मगर जो कुछ हो सकता है या जहाँ तक मेरी पहुँच है उसमें हम भाग दौड़ करते हैं। और खुदा उनका शुक्र है बहुत कुछ सीखने को मिला मुझे इस कैरियर में। इसी दौरानिए में मैंने अपने पहचान एक बनाई और बहुत अच्छे दोस्त मिले, अच्छे उस्ताद मिले मुझे। हमारे जो सीनियर रहनुमा हैं उन्होंने बहुत गाइड किया मुझे और मज़ीद इसी अज़म को लेके चल रहे हैं।
Kamran, कुछ ऐसा है ना कि सियासत में आपको एक फेम भी मिलता है, आप बहुत मशहूर भी होते हैं और बहुत से काम भी करने पड़ते हैं।
जी जी हाँ बिल्कुल सही।
ये एक खिदमत भी है और एक बोझ भी आप रखते हो कि ये काम मैं ही करूं।
हाँ जी बिल्कुल। देखें जब किसी ओहदे पे बैठते हैं ना तो वो फिर ज़िम्मेदारी, वो एक कह लें कि कर्ज़ है हम पे, तो हमने उस ज़िम्मेदारी को पूरा करना है, वो चाहे किसी भी सूरत में हो, चाहे वो सोशल वर्किंग में आ जाए, चाहे कम्युनिटी की हेल्प हो जाए, चाहे कम्युनिटी के काम हो, मुख्तलिफ़ तरीके से खिदमात सर अंजाम कर।
हमारी सबसे जैसे कि नौजवान नस्ल है, उनकी रहनुमाई के लिए हमें कुछ ऐसे इक़दामात करने चाहिए ताकि आने वाली नस्ल जो है, आने वाली नौजवान जो हैं वो कुछ सीखें, उनको ये फ़ख्र हो कि जी हमारी कम्युनिटी में कुछ ऐसे भी थे मेम्बरान या जो हमारे सीनियर हैं जिन्होंने कुछ हमारे लिए अच्छा किया।
कुछ मुखालफतों का सामना भी रहता है?
हाँ जी बिल्कुल, बहुत ज़्यादा होता है मुखालफत, क्योंकि ज़ाहिर है एक मैदान में तो दो शेर हो नहीं सकते, तो फिर यह है कि एक नहीं शेर बनना है। इस तरह के मुकाबले में फिर एक को तो सामने जीतना पड़ता है, एक को हारना पड़ता है।
फैमिली की सपोर्ट कैसी रही Kamran?
हाँ जी, खुदा उनका शुक्र है, मेरे वालिद साहब भी साहब का कैरियर में रहे हैं, पॉलिटिकली अटैचमेंट तो अच्छा सपोर्ट किया उन्होंने, वो हर लिहाज पे उन्होंने मुझे बहुत कुछ गाइड किया, मेरे लिए समझे कि एक उस्ताद के तौर पे उन्होंने मुझे बहुत कुछ सिखाया।
अगर और नौजवान सियासत में आना चाहते हैं और बेशक चाहिए कि आगे बढ़ें, तो आप उन्हें क्या कहेंगे?
हाँ जी बिल्कुल। हाँ बिल्कुल, नौजवानों को ये सियासी कैरियर ज्वाइन करना चाहिए। इसमें ये पॉलिटिक्स एक इस आजकल के दौर में ना बहुत एक गलत स्टेप बन गया है कि ये सियासत क्या है, मगर मेरे ख़्याल में हम अगर उसे अच्छे अंदाज में मुस्बत सोच में लेके चलें तो हमारे लिए बहुत कुछ सीखने के लिए है। हम अपने ज़ातियात के लिए, ज़ाती के कामों में बहुत अच्छे अंदाज से सारे काम सर अंजाम दे सकते हैं। हमारे हमें आइडिया होता है कि हमारे जो हाई लेवल थे वफाक पे, सूबाई सतह पे क्या अदारे हैं, क्या क्या काम सर अंजाम दे रहे हैं, जो हमारे ऑलरेडी बैठे हुए M P M N A असम्बलियों में, ऐवान में बैठे हैं, वो उनके फ़राइज़ क्या हैं, ये सारा कुछ ये पॉलिटिकली कैरियर ही सिखाता है उनकी।
और ये तो असल में अपना हक मांगना है ना।
हाँ जी जी बिल्कुल। तो ये है कि अगर हमें पता ही नहीं होगा, नौजवान नस्ल अगर इस चीज़ पे देखेगी नहीं कि हम जो हमारे बैठे हैं हुक्मरान बैठे हैं, जो अहदेदारों बैठे हैं, उन उनसे हम क्या काम ले सकते हैं, हमारे इलाके के M P M N A से हम क्या काम ले सकते हैं, उनकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं यहाँ, और हम एज ए अवाम एक वोटर होने के नाते हमारी क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं। तो जब तक हम दोनों समझ लेंगे तो फिर ये है कि अहसन तरीके से एम पी ए साहब भी अपना काम करेंगे और एक वोटर अपना हक भी अच्छे तरीके से ले सकेगा।
आप काउंसलर रहे, ये तजर्बा कैसा था?
खुदा उनका शुक्र है ये कि सिलेक्शन में थोड़ा वोट वगैरह के लिए तो प्रॉब्लम नहीं होती, मगर यह है कि भाग दौड़ उतनी हो जाती है जो हमारे साथ चेयरमैन साहब होते हैं या मकामी कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए उतनी भाग दौड़ ही करनी पड़ जाती है। और यह कि अपने दौरानी सेशन जो हमारा दौरानिया रहा है, उस दौरानिए में हमने पूरे काम सर अंजाम दिए हैं, जितने अजलास थे उसमें अपनी कम्युनिटी के लिए भरपूर आवाज़ उठाई, जो यूनियन काउंसिल के अहाता में को पार्क्स वगैरह के इश्यूज़ थे, को हमारे कब्रिस्तान के इश्यूज़ थे, उसमें हमने पूरे काम करवाए और अपने चेयरमैन साहब से पूरी पार्टिसिपेशन करवाई है। और खुदा उनका शुक्र है कि वो दौरानिया जो मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला कि हमने आगे ख़ुद क्या काम करने हैं, और अगर खुदा उनका मुझे मौका मिलता है कि मैं एम पी ए की सीट हासिल करता हूँ तो फिर उसमें मैं और भी कुछ काम सोचे हुए हैं कि जो अपनी कम्युनिटी के लिए करने हैं।
खुदावंद आपके साथ हो Kamran शरफ, और आपको इस्तेमाल करे ताकि आप कम्युनिटी की, माशरे की बेहतर खिदमत कर सकें।
जी।
अब पूछना चाहेंगे कि हालिया जो खिदमत आप कर रहे हैं होटल मैनेजमेंट, यहाँ किस तरह से आप आ गए, कैसे शौक़ हुआ?
जी बिल्कुल। असल में पॉलिटिकल जो था, पॉलिटिक्स में एक शौक़ था, तो पेशावराना तौर पे फिर मैंने सोचा कि जॉब भी ज़ाहिर है ज़रूरी है, तो हॉस्पिटैलिटी प्रोफेशन इसलिए ज्वाइन किया कि ये भी खिदमात के ही साथ अटैच है। खिदमात फिर वो फिर मैं इसीलिए हॉस्पिटैलिटी में रहा हूँ। हॉस्पिटैलिटी में अप्रॉक्सीमेटली मुझे दस से ग्यारह साल हो रहे हैं और होटल मैनेजमेंट, रेस्टोरेंट मैनेजमेंट, ये सारे हम काम में रहे हैं, साथ करता आ रहा हूँ और अभी तक हम जो अपनी प्रोफेशनल।
Kamran, आपने बहुत खूबसूरत उन्वान दिया है हॉस्पिटैलिटी, यानी आप मेज़बानी करते हैं, खिदमत करते हैं, और उसमें भी आपने वो काम चुना है जहाँ आप खिदमत है और सेरी है, खाना खिलाना है और बाकी कि जो आया है वो बहुत ही आरामदेह महसूस करे।
जी। जी बिल्कुल। जहाँ खिदमत, जी बिल्कुल सही, जी बिल्कुल।
तो कित आपने बताया दस से ग्यारह साल हो गए, इस अरसे में कुछ तजर्बात जो आप बयान करना चाहें?
जी। हाँ जी, बहुत ज़्यादा तजुर्बात हैं कि जैसे कि अपना कुछ भी प्रोफेशन ज्वाइन करते हैं तो उसमें काम लगन से करना है, हमने जो फील्ड ज्वाइन किया है तो उसमें कुछ सीख के किसी पोस्ट पे जाना है। तो ये कह लें कि बड़े टफ मराहल भी रहे हैं, जब आगाज़ में किसी चीज़ का नहीं था पता होता है या नॉन प्रोफेशन थे, थोड़ा अनएक्सपीरियंस था, तो जैसे जैसे फिर वक्त गुजरता गया हम सीखे भी हैं और प्रोफेशनलिज्म में फिर अभी कह लें कि परफेक्ट तो नहीं होता कोई भी किसी फील्ड में, मगर यह है कि खुदा उनका शुक्र है कि अब हम इस काबिल हैं कि अपना काम सर अंजाम दे सकते हैं। जो जितनी ज़िम्मेदारियाँ हैं एज ए मैनेजर मैं वो अच्छे तरीके से अपने पूरे फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं।
पूरी कर सकते हैं। बेशक Kamran, सीखने का अमल जारी रहता है, तो अगर और नौजवान आना चाहें, तालीमी काबिलियत या अपने में उन्हें क्या सलाहियत रखनी चाहिए?
जी जी बिल्कुल। हाँ जी, अगर हॉस्पिटैलिटी का शौक़ रखते हैं तो बड़ा ज़बरदस्त प्रोफेशन है, इंटरनेशनल लेवल पे भी इसकी एक अच्छी अप्रोच है और हमारे पाकिस्तान में भी ये कह लें कि ये ऐसा प्रोफेशन है कि आप साल के बारह माह में भी किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस प्रोफेशन में आप अपने आना जाना, एक बंदे का निखार आता है। हॉस्पिटैलिटी जो है आदमी को अपने तौर पे बहुत कुछ सीखने को मिल जाता है। एक पर्सनैलिटी वाइज आपके कह लें कि मैनर्स जो होते हैं वो, हाँ हाँ जी, तो बहुत कुछ सीखने को हॉस्पिटैलिटी में मिलता है।
बिल्कुल, अदब व आदाब है ये। और नौजवानों को कहेंगे कि इस फील्ड में आए,
हाँ जी, बिल्कुल ज़रूर आएँ। आजकल तो पहले वक्त में कुछ शॉर्ट कोर्सेज़ वगैरह नहीं थे होते, तो अभी तो स्पेशल कोर्सेज़ वगैरह हो रहे हैं, कराए जाते हैं जो हॉस्पिटैलिटी से रिलेटेड हैं, होटल मैनेजमेंट के, रेस्टोरेंट मैनेजमेंट के, फ्रंट ऑफिस के। तो इस तरह कुछ मुख्तलिफ़ किस्म के जो ना डिप्लोमे वगैरह शॉर्ट कोर्सेज़ करवाए जा रहे हैं टेवटा के थ्रू, वोकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं। तो बिल्कुल मैं उनको कहूँगा कि सीखें और कोशिश करें कि अगर किसी को कोई और प्रोफेशन नहीं समझ में आ रहा तो मैं कहूँगा कि हॉस्पिटैलिटी प्रोफेशन ज्वाइन करें, खुदा उन्हें एक और ज़्यादा कामयाबी अता करेगा।
ये हुनर है और आपको हुनर सीखना है।
हाँ जी बिल्कुल, हुनर सीखना है।
अच्छा Kamran शरफ, ये भी बताते चलें कि एक मसीही नौजवान को और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है हर एक फील्ड में।
जी बिल्कुल, असल में इस वक्त जो जिस कंडीशन में हम हैं तो हमें बराबरी के साथ खड़े होने के लिए, फील्ड में प्रॉपर अपनी खिदमात सर अंजाम देने के लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा कि हम अपना जिस पोस्ट पे भी जाएं उस पोस्ट पे हमारा आ, एक लोहा मनवाएं, अपना एक नाम पैदा करें, अपनी एक अलहदा पहचान दें, ताकि लोग फ़ख्र से कहें कि ये और किसी की नहीं, इसी की जगह थी, ये इसी पोस्ट के काबिल है।
बेशक हर एक फील्ड में मसीहों को अपनी शनाख्त दिखानी है और मेहनत करनी है, खूब पढ़ना है।
हाँ जी बिल्कुल।
आपने जब सियासत के शोबे को चुना तो उसके लिए आपको तालीमी काबिलियत और किन किन मराहिल से गुजरना पड़ा?
जी बिल्कुल, मेरे जब आगाज़ था तो मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट की थी, मगर फिर मुझे मैंने उसी दौरानी में अपने काउंसलर के मराहिल में ही मैंने काउंसलर भी रहा हूँ और अपना मास्टर लेवल भी कंप्लीट किया। मैं as a M A political science मैंने फिर अपनी डिग्री कंप्लीट की ताकि मैं जो है एम पी ए की सीट के लिए अप्लाई कर सकूँ। और इसी दौरान में फिर मैं जॉब भी करता था ताकि मैं अपने सारे एक्सपेंसेस वगैरह भी क्लियर कर सकूँ। तो खुदा का शुक्र है, खुदा ने बहुत ज़्यादा मेरी मदद की और मैं आज अगर किसी सक्सेसफुल पॉइंट पे हूँ तो ये खुदा का लाख लाख शुक्र है। मेरी फैमिली ने बहुत सपोर्ट किया, मेरे जो सीनियर्स थे उन्होंने मुझे एज ए उस्ताद बहुत अच्छा गाइड किया।
और मेरे पेरेंट्स ने मुझे बहुत कुछ सिखाया, बहुत समझाया और हर चीज़ मेरे लिए कामयाबी का सबब बनी।
Kamran, ऐसा है ना कि सियासत में शोहरत भी है, इज़्ज़त भी है और काम भी बहुत है।
जी जी बिल्कुल, बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारी हैं। अगर हम देखें तो ये शायद कोई कहता होगा भाई एज ए सीट बैठ के सियासत पे बैठ के बंदा रिलैक्स हो, रिलैक्स नहीं है, वो तो डबल मेहनत है।
बिल्कुल।
तो मगर शौक़ पे सारा कुछ है, जज्बे में जज्बा है कुछ करने के लिए, खिदमत खिदमत करने के लिए, पब्लिक के लिए कुछ भाग दौड़ करने के लिए, तो फिर ये जज्बे के साथ सियासत होती है, वैसे कुछ नहीं है।
Kamran, अभी तक हमने आपसे पूछा है और आपने बताया है, लेकिन जो आप अपने दिल की बात देखने वालों को कहना चाहें वो क्या है?
नौजवान जो नस्ल है हमारी, आने वाले जो नौजवान हैं, वो हिम्मत ना हारें, ये कतन ही ना सोचें कि हमें मौका नहीं मिलेगा। मौका मिलता है, मेहनत थोड़ी करनी पड़ती है, मगर हर फील्ड में अपना नाम बनाना पड़ता है। तो मैं ये कहूँगा कि कोशिश करें, हिम्मत ना हारें, ज़्यादा से ज़्यादा तलीम के लिए, अपने जॉब के मैदान में, तलीम के मैदान में ज़्यादा से ज़्यादा निकलें। हमारे लिए सीट्स भी हैं, मौके भी हैं और हमारे लिए आगे जनाब चांस भी हैं। तो ये मत सोचें कि भी हमें चांस नहीं मिलेगा।
जब आप जानते हैं कि आप रोशन राह पर हैं तो खूब मेहनत करें और आगे बढ़ें। प्रोग्राम Roshan Rahain में आज हमारे मेहमान थे Kamran शर्फ। हम शुक्रगुजार हैं Kamran आपके, और आपका भी शुक्रिया, आपने देखा प्रोग्राम Roshan Rahain।
Thank you.
और अब अपनी मेज़बान Meena Pervez को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए।
Thanks for watching. Please like this video and comment below. For watching our more videos and latest programs, do not miss to subscribe our YouTube channel. For more notifications, click on the bell icon. You can also follow us on PMI TV official on Facebook.